Hello everyone, kids garden tutorial पे आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग class 9 की इंग्लिश टेक्स्ट बुक शुरू करने वाले हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं beehive की ये टेक्स्ट बुक है आपके इंग्लिश की class 9 की। तो आज से हम लोग class 9 का इंग्लिश शुरू कर रहे हैं और चैप्टर है हमारा पहला जिसकी हेडिंग है the fun they had. तो आज हम लोग इस पूरी स्टोरी को इस वीडियो में कवर करने वाले हैं और समझने वाले हैं कि स्टोरी एक्चुअल में है क्या, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए जो कि हमारी हेडिंग है the fun they had, यानी उनके पास जो मजा था, ठीक है। तो यहाँ पे किन के बारे में बात की जा रही है ये तो हमें तब पता चलेगा जब हम पूरी स्टोरी को पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं स्टोरी को। तो आप पूरी स्टोरी समझने के लिए अच्छे से पूरे वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, बिफोर यू रीड, आपके पढ़ने से पहले, the story we shall read is set in in the future when books and schools as we now know them will perhaps not exist, ठीक है। ये जो आज हम लोग स्टोरी पढ़ने वाले हैं the fun they had, ये एक ऐसी स्टोरी है जो कि अभी एग्जिस्ट नहीं करती, ये फ्यूचर में, मतलब कि ये भविष्य में ऐसा होगा, इसकी यहाँ पे कल्पना की गई है, ठीक है। यहाँ पे क्या बताया गया, when books and schools as we now know them will perhaps not exist. और उस समय क्या होगा कि जो किताबें हैं और जो स्कूल है, जो आज की डेट में जो बुक्स हम लोग देखते हैं, जो स्कूल्स हम लोग देख रहे हैं, वो शायद उस समय तक नहीं होंगे, ठीक है। How will children study then, तो फिर उस समय में बच्चे कैसे पढ़ेंगे। The diagram below may give you some ideas. तो यहाँ पे नीचे कुछ यहाँ पे देख सकते हैं आपके कुछ डायग्राम दिखाए गए हैं जो कि आपको आइडिया दे रहे हैं कि भविष्य में बच्चे किस तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कंप्यूटर स्क्रीन के सामने बच्चा बैठा हुआ है, लिखा हुआ है कि लर्निंग थ्रू कंप्यूटर्स, और यहाँ पे ये जो पढ़ाई कर रहा है किसके थ्रू कर रहा है, तो ये कंप्यूटर के थ्रू कर रहा है, है ना। यहाँ पे देखते, देख सकते हैं आप वर्चुअल क्लासरूम में यहाँ पे भी बच्ची जो है ये अपने, आ, स्क्रीन के सामने बैठ करके पढ़ रही है, ठीक है। यहाँ पे दिखाया गया है कि रोबोटिक, रोबोटिक टीचर है, यानी आज जो हमारे, न, टीचर है वो एक इंसान है, लेकिन हो सकता है फ्यूचर में एक ऐसा टाइम आएगा जब जो टीचर होगा वो कैसा होगा, रोबोटिक होगा, यानी रोबोट ही टी-, टीचर होगा और वो पढ़ाएगा बच्चों को, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मूविंग ई टेक्स्ट, और यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉनिक टेक्स्ट जो घूम रहा है स्क्रीन पे देख सकते हैं आप, है ना। तो इस समय क्या है, कहीं कोई बुक्स नजर आ रही है आपको, नहीं है, ठीक है। और आज के जैसा बिल्कुल भी यहाँ पे माहौल नहीं है, ठीक है। तो ये एक स्टोरी है जो कि फ्यूचर के बारे में कल्पना करती है कि फ्यूचर में कैसा होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। In pairs, discuss three things that you like best about your school and three things about your school that you would like to change. यहाँ पे आपको कह रहा है कि आपको अपने स्कूल के बारे में तीन चीज़ें ऐसी बतानी है जो कि आपको अच्छी लगती है और तीन चीज़ें ऐसी लिखनी है जिसे आप स्कूल में बदलना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वो कहा गया है।
Have you ever read words on a television और कंप्यूटर स्क्रीन? क्या आपने टेलीविज़न या फिर कंप्यूटर स्क्रीन पे कोई वर्ड को कभी पढ़ा है? Can you imagine a time when all books will be on computers and there will be no books printed on paper? ठीक है, तो आप क्या इमेजिन कर सकते हो, ऐसी कल्पना कर सकते हो कि एक टाइम ऐसा आएगा जब सारी किताबें, सारी बुक्स जो है वो कहाँ पे होंगी, स्क्रीन पे होंगी, कंप्यूटर्स पे होंगी, ठीक है। और उस समय पे क्या होगा कि कोई प्रिंटेड पेपर नहीं होगा, ठीक है। अभी जो हम लोग बुक पढ़ते हैं ये कैसी है, तो ये प्रिंटेड पेपर है, ठीक है। लेकिन आप इमेजिन करो कि एक टाइम ऐसा आएगा जबकि इस टाइप की कोई बुक्स नहीं रहेंगे, जितने भी कंटेंट है सारे जो है कंप्यूटर पे अवेलेबल होंगे, ठीक है। Would you like such books better? तो क्या लगता है आपको कि वो किताबें ज़्यादा अच्छी होंगी? तो यहाँ पे आपकी राय मांगी गई है, ठीक है। चलिए अब स्टोरी हम लोग शुरू करते हैं। Margie even wrote about it was that night in her diary. On the page headed 17 May 2157 she wrote, ठीक है, today Tommy found a real book, ठीक है। मार्गी जो है एक लड़की का नाम है यहाँ पे, ठीक है। और ये मार्गी क्या करती है, इसको जो है ये डायरी लिखती है, ठीक है। बहुत लोगों की ये हैबिट होती है कि वो उनके साथ दिन भर में जो कुछ भी बीतता है, जो कुछ भी होता है, तो वो अपना एक डायरी मेंटेन करते हैं। वो हर चीज़ को एक रिकॉर्ड रखना चाहते हैं अकॉर्डिंग टू डेट कि आज के डेट में क्या हुआ था। तो उसी तरीके से ये जो मार्गी है वो भी ऐसा करती है कि वो डायरी लिखती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो डायरी लिख रही है तो यहाँ पे वो डेट जो मेंशन कर रही है आप यहाँ पे देख सकते हो डेट क्या है यहाँ पे, तो 17 मई 2157। अभी हम लोगों की जो डेट है, आज मैं जो ये वीडियो बना रही हूँ तो आज की डेट मेरी यहाँ पे अभी है आ, आपकी टेंथ जुलाई और 2022, ठीक है। ये अभी की डेट है, तो हम लोग इस तरीके से डेट को मेंशन कर रहे हैं, ठीक है। अभी 2022 चल रहा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो आ, साल है 2157 है, तो आप इमेजिन कर सकते हो ये कितने समय बाद के बाद बात की जा रही है यहाँ पे, है ना। करीबन 100 से 150 साल बाद की बात की जा रही है, तब ये मार्गी उस समय पे ये चीज लिख रही है, ठीक है, यानी आज से एक डेढ़ सौ साल के बाद, ठीक है। तो ये डेट आप याद रखेंगे, ठीक है। पूछा जा सकता है कि उसने अपने डायरी पे डेट कौन सा मेंशन किया था, ठीक है। तो ये डेट कब का है, 17 मई 2157 को ये लिख रही है डायरी अपना। और क्या लिख रही है कि today Tommy found a real book, आज टॉमी को जो है एक सच का किताब मिला है, ठीक है। टॉमी एक लड़का है जिसको कि एक सच का किताब मिला है, ठीक है। It was a very old book, ये बहुत पुराना किताब है। Margie's grandfather once said that when he was a little boy his grandfather, तो मार्गी के जो दादाजी हैं उन्होंने एक बार उनसे कहा था कि जब वो छोटा बच्चा था, जब वो छोटे लड़के थे, his grandfather Told him that there was a time when all stories were printed on paper. तो उनको, उनके जो दादाजी थे वो उनसे कहा करते थे कि एक समय ऐसा था जबकि सारी कहानियां जो थी वो पेपर में प्रिंटेड आती थी, ठीक है। जैसे आज हम लोग प्रिंटेड बुक ये पढ़ रहे हैं ना, उसी तरीके से मतलब कि उनके दादाजी आज के टाइम के होंगे और वो जो है उस टाइम पे मतलब फ्यूचर पे यानी 2157 जब ईयर्स चल रहा था उस समय ये बात बता रहे हैं कि उस समय जो हम लोग बुक्स पढ़ते थे वो कैसी होती थी, प्रिंटेड होती थी, ठीक है। They turn the pages which were yellow and crinkly, ठीक है। और वे उन जो बुक्स पढ़ते थे वो पेजेस टर्न कर सकते थे, पलट सकते थे, जैसे अभी हम लोग इस तरीके से पेज पलटते हैं ना, तो वही चीज़ वो उसको बता रहे हैं कि हम लोग उसको टर्न कर सकते थे। और उसके बाद वो कैसी होती थी, पीली होती थी। और क्रिंकली कहने का मतलब है कि उसमें फोल्ड होते थे, मतलब जैसे हम लोग बुक्स को मोड़ सकते हैं, उसमें लाइन्स होते थे। तो ये सारी चीज़ वो बुक्स के बारे में उसके दादाजी बताते हैं, ठीक है। And it was awfully funny to read words that stood still still instead of moving the way they were supposed to, ठीक है। और वो बता रहे हैं कि उस पे जो उसको पढ़ना बहुत मज़ेदार होता था, क्यों? क्योंकि जो वर्ड्स थे जो किताबों में छपे होते वो बिल्कुल अपनी जगह स्थिर होते थे, वो मूव नहीं करते थे, मतलब हिलते नहीं थे, ठीक है। आप बुक को कैसे भी हिला लो, आप मान लो ऐसे कर दो, ऐसे कर दो बुक को, तो उससे कोई फर्क पड़ रहा है क्या वर्ड्स में यहाँ पे? नहीं पड़ रहा है, ठीक है। वो अपनी जगह बस शांत स्थिर खड़ा हुआ है, ठीक है। तो वही चीज़ उसके दादाजी जो है बता रहे हैं, ठीक है। They were suppose to on a screen you know. तो अभी जो तुम लोग अपनी स्क्रीन पे देखते हो वर्ड्स को, उससे वो काफ़ी डिफरेंट हुआ करता था, ठीक है। And then when they turn back to the page before it had the same words on it that it had had when they read it the first time. और फिर जब हम लोग किसी पेज को पीछे फिर से पलटते थे तो वहाँ पे जो वर्ड्स लिखे हुए होते थे वो बिल्कुल एज यूजुअल यानी वैसे ही होते थे जैसा कि हमने उन्हें फर्स्ट टाइम पढ़ा, ठीक है। आज मान लो मैं ये स्टोरी पढ़ रही हूँ, ठीक है, आज से अगर मैं पाँच दिन बाद, दस दिन बाद या फिर एक साल बाद भी पेज पलटूंगी तो ये सारी चीज़ें मुझे सेम टू सेम ऐसे ही मिलेंगी, इसमें कोई अंतर नहीं होगा। तो वही चीज़ उसके दादाजी उसको बता रहे हैं कि हम लोग जो पिछला पेज पलटते थे तो उसमें कोई अंतर वर्ड्स में नहीं होता था, वो बिल्कुल वैसे ही होते थे, ठीक है, जैसा कि हमने उनको फर्स्ट टाइम पढ़ा होता था, ठीक है। Gee said Tommy, what a waste. तो टॉमी को लग रहा है कितना बेकार होता होगा। When you are through with the book you just throw it away I guess. तो अब टॉमी को क्या लग रहा है, देखिए कि ये बहुत बेकार था। और जब आप लोग जो है अपनी किताबों को पढ़ चुके होते होंगे, when you are through with the books, मतलब कि जब आप अपनी किताबों को पढ़ चुके होते होंगे तो आप उनको क्या करते होंगे, फेंक देते होंगे, क्योंकि अब वो किसी यूज़ का नहीं रहता होगा। तो ऐसा टॉमी को लगता है, ठीक है। ऐसे भी क्या होता है आज के डेट पे देखो कि अगर आप मान लो अभी क्लास नाइन्थ में हो, एक साल आप किताब को संभाल के रखते हो, उसके बाद फिर किताब कहाँ गई आपको कुछ पता नहीं होता। तो यहाँ पे टॉमी का गेस एक तरह से सही भी है, है ना, कि हम लोग जो है प्रिंटेड बुक है तो हम लोग इसको उतना संभाल करके रखते नहीं है, इसको मतलब जाने देते हैं, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे टॉमी को लग रहा है, ठीक है। Our television screen must have had a million books on it and it's good for plenty more. लेकिन ये क्या कह रहा है कि ये अपने फ्यूचर का यानी कि 2157 की बात बता रहा है कि लेकिन हमारा जो टेलीविजन स्क्रीन है ये इससे काफ़ी बेहतर है। क्यों? क्योंकि हम जो है इसमें मिलियंस बुक्स रख सकते हैं, ठीक है। बहुत सारी किताबें एक साथ हम लोग इसमें रख सकते हैं, हमें फेंकने की ज़रूरत नहीं होती। और इसके अलावा भी बहुत सारे बुक हम लोग इसमें स्टोर कर सकते हैं। I wouldn't throw it away, हमें इसे फेंकने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। Same with mine said Margie, she was eleven and had hadn't seen as many telebooks as Tommy had, ठीक है। और सेम चीज जो है मार्गी भी कहती है, ठीक है। और वो जो है इलेवन ईयर्स की है, ठीक है। यहाँ पे आपके क्वेश्चन में आपको पूछा गया है कि ये दोनों कितने उम्र के हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो मार्गी है वो इलेवन ईयर्स की है और उसने टेलीबुक्स नहीं देखा है जितना कि टॉमी ने देखा है, ठीक है। ही वाज थर्टीन, तो यहाँ पे जो थर्टीन बताया गया ये टॉमी के लिए बताया गया कि टॉमी कितने साल का है, तो वो थर्टीन ईयर्स ओल्ड है और मार्गी इलेवन ईयर्स ओल्ड है, ओके। चलिए, शी सेड, तो वो कहती है where did you find it, तुमने इसे कहाँ पाया? In my house, he pointed without looking because he was busy reading in the attic, ठीक है। तो उसने क्या कहा कि मैंने इसे अपने घर में पाया, ठीक है। उसकी बिना उसकी तरफ देखे हुए ही उसने कह दिया क्योंकि वो बुक पढ़ने में व्यस्त था। मैंने बताया ना आपको कि टॉमी को आज एक नया बुक, रियल बुक मिला है, ऐसा मार्गी अपने डायरी पे नोट कर रही थी। तो उसी बुक को जो है यहाँ पे टॉमी पढ़ रहा है, पढ़ने में बिजी है और उसी के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। वो पूछती है कि तुम्हें ये कहाँ मिला है, तो वो बता रहा है कि मुझे ये घर में मिला है। व्हाट्स इट अबाउट स्कूल, तो मार्गी फिर उससे पूछती है कि ये किस बारे में है, मतलब तुम किस बारे में पढ़ रहे हो बुक में, तो वो बता रहा है स्कूल के बारे में, ठीक है। अब देखिए, Margie was scornful, school, what's there to write about school, I hate school. तो यहाँ पे मार्गी को मतलब थोड़ा शॉकिंग लगता है कि स्कूल, स्कूल के बारे में तुम क्या पढ़ रहे हो, यहाँ पे क्या लिखा होगा ऐसा स्कूल के बारे में, मुझे तो स्कूल बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ठीक है, मुझे नफरत है स्कूल से, ठीक है, ऐसा मार्गी का कहना है। Margie always hated school but now she hated it more than ever. Margie को जो है स्कूल बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते थे, ठीक है, लेकिन अभी वो ज़्यादा और हेट करने लगी है, ठीक है। The mechanical teacher had been giving her test after test in geography and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully and sent for the county inspector, ठीक है। तो क्या है कि देखिए इसको जो है स्कूल क्यों पसंद नहीं है, देखिए यहाँ पे जो उसका मैकेनिकल टीचर है, देखिए ये बात फ्यूचर की की जा रही है, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया कि रोबोटिक टीचर है, रोबोट टीचर है वहाँ पे, तो उसी को यहाँ पे मैकेनिकल टीचर कहा गया, ठीक है, मशीन जो कि टीचर बन गया है, ठीक है। तो वो जो मैकेनिकल टीचर है वो बार बार उसको टेस्ट पे टेस्ट दिए जा रहा है, कौन से सब्जेक्ट पे, तो ज्योग्राफी पे दिए जा रहा है, और उसका जो उस पे क्या कह सकते हैं हम लोग जो रिजल्ट है उसका टेस्ट का, वो बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो रहा है, ठीक है। मतलब उसका टेस्ट अच्छा नहीं जा रहा है, इस कारण जो है उसको स्कूल पसंद नहीं आ रहा है, ठीक है। इस कारण वो हेट करती है स्कूल से। और उसकी जो माँ है उसका सिर हिलाती है बहुत दुख के साथ, क्योंकि उसको ज्योग्राफी समझ नहीं आ रही है और वो उसके लिए काफ़ी मुश्किल हो रहा है पढ़ना, तो इसलिए वो उसका सिर हिलाती है दुख से और फिर उसको क्या करती है, एक काउंटी इंस्पेक्टर के पास उसको भेज देती है, ठीक है। He was a round little man with a red face. तो जो काउंटी इंस्पेक्टर है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है कि जो कैसा है, तो एक राउंड लिटिल मैन है, ठीक है, यानी राउंड उसके चेहरे के बारे में बताया गया हो कि उसका फेस जो है राउंड है, छोटा सा आदमी है जिसका रेड टाइप का फेस है, ठीक है। And a whole box of tools with dials and waters wires sorry. He smiled at Margie and gave her an apple, then took the teacher apart. Margie had hoped he wouldn't know how to put it together again, but he knew how all right, and after an hour or so, ठीक है, there, there it was again, large and black and ugly, with a big screen on which all the lessons were shown and the questions were asked, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे काउंटी इंस्पेक्टर है उसके पास उसकी माँ जो है उसको पढ़ने के लिए भेजती है क्योंकि उसका ज्योग्राफी बहुत खराब था, ठीक ना। तो वहाँ पे वो क्या करता है कि उसका पहले इंट्रोडक्शन होता है उन लोगों का, फिर उसको एक एप्पल देता है वो, और मार्गी को जो है मतलब समझ नहीं आता है कि मैं कैसे मतलब ज्योग्राफी इसके पास में करूँगी, ठीक है। और फिर से वहाँ पे उसको वही बिग स्क्रीन, बहुत बड़ा सा स्क्रीन दिखाई देता है, फिर से वही लेसन्स, फिर से वही क्वेश्चन उसको पूछे जाते हैं, ठीक है, फिर से वही सब कुछ हो, होता है, ठीक है। दैट्स वाजंट सो बैड, लेकिन ये उतना उसको बुरा नहीं लगता, यानी जो उसका मैकेनिकल टीचर के पास में जब वो पढ़ती थी तो उसको बहुत हेट होता था, लेकिन अभी उसको ये उतना ज़्यादा बुरा नहीं लगता है। The part Margie hated most was the slot where she had to put homework and test paper. Margie को जो सबसे ज़्यादा बुरा लगता था उसको क्या लगता था कि वैसी जगह जहाँ पे उसको होमवर्क वगैरह दिया जाता था, टेस्ट पेपर वगैरह जो दिया जाता था, वो उसको मतलब सबसे बुरा लगा, यानी उसको होमवर्क करना पसंद नहीं था, टेस्ट देना पसंद नहीं था, ठीक है, तो वो उसको सबसे ज़्यादा खराब लगता था, ठीक है। She always had to write them out in a punch code they made her learn when she was six years old. और उसको जो है हमेशा क्या करना पड़ता था, उस चीज को लिखना पड़ता था पंच कोड में, ठीक है। और कब से ये करना पड़ रहा था, जब वो सिक्स इयर्स ओल्ड थी, यानी जब वो छः साल की थी तभी से वो ये सब कर रही थी। And the mechanical teacher calculated the marks in no time. और उसका मैकेनिकल टीचर जो था उसको उसके मार्क्स को कैलकुलेट तुरंत कर लेता था, उसको जरा भी समय नहीं लगता था उसको कैलकुलेट करने के लिए, क्योंकि वो तो रोबोट था, है ना, मशीन में काम होता था तो तुरंत हो जाता था, ठीक है। The inspector had smiled after he was finished and patted Margie's head. तो जो वो काउंटी इंस्पेक्टर था उसने मार्गी की तरफ देखते हुए स्माइल किया और फिर क्या किया, उसके जो है पीठ थपथपाई, ठीक है।
सॉरी हेड, माथे को धीरे से थपथपाया। He said her mother, it's not the little girl's fault Mrs Jones. तो जो वो काउंटी इंस्पेक्टर था वो उसकी माँ से कहता है कि मिसेस जॉन्स, इसमें इस लड़की की गलती नहीं है। I think the geography sector was geared a little too quick. तो उसने क्या कहा कि ये जो ज्योग्राफी का जो सेक्टर है, यानी ज्योग्राफी जो ये सब्जेक्ट है, ये मतलब थोड़ा ज़्यादा मतलब नेक्स्ट लेवल का है, ठीक है, थोड़ा अपर लेवल का हो गया है, ठीक है। दोज थिंग्स हैपन समटाइम्स, तो ऐसा कभी-कभी होता है। I have slowed it up to an average 10 year level. Actually, the overall pattern of her progress is quite satisfactory and he patted Margie's head again. लेकिन उन्होंने क्या कहा कि कोई बात नहीं, ये थोड़ा सा मतलब अपर लेवल का हो गया है, लेकिन बाकी उसके सब्जेक्ट जो थे उसमें उसका जो बाकी सब्जेक्ट में उसका जो प्रोग्रेस था वो काफ़ी अच्छा था, सेटिस्फैक्ट्री था, यानी संतुष्टि के लायक था, ठीक है। तो इसलिए वो उसकी माँ को विश्वास दिला रहे हैं कि ज़्यादा टेंशन की कोई बात नहीं है, मैं इसे ज्योग्राफी सिखा दूँगा, ठीक है। मार्गी वाज डिसअपॉइंटेड, लेकिन मार्गी जो थी वो उदास थी बहुत ज़्यादा। She had been hoping they would take the teacher away all together. They had once taken Tommy's teacher away for nearly a month because the history sector had blanked out completely. ठीक है, तो वो क्या चाहती थी, उसको देख के पढ़ना मतलब बहुत कष्टदायी लग रहा था क्योंकि सब्जेक्ट उसके लिए काफ़ी टफ हो रहे थे। तो वो क्या चाह रही थी कि ये टीचर भी जो है चला जाए, ठीक है। और एक बार उन्होंने ऐसा किया भी था, एक बार ऐसा हुआ था कब, जबकि टॉमी का टीचर जो है चला गया था करीबन एक महीने पहले, ठीक है, क्योंकि उनका जो हिस्ट्री का सेक्टर था वो बिल्कुल ब्लैंक आउट हो चुका था, ठीक है। So she said to Tommy, why would anyone write about school. तो वो फिर देखिए यहाँ पे टॉमी को जो बुक मिला था उसके बारे में यहाँ पे फिर बताया गया है कि वो फिर टॉमी से कहती है कि किसी ने मतलब स्कूल के बारे में क्यों लिखा है। Tommy looked at her with very superior eyes because it's not our kind of school, stupid. तो यहाँ पे देखिए टॉमी उसको कह रहा है कि यहाँ पे बुक के बारे में किताब में इसलिए लिखा गया है क्योंकि ये हमारे जैसा स्कूल नहीं हुआ करता था। This is the old kind of school that they had hundred and hundred of hundreds of years ago, क्योंकि ये हमारे तरह का स्कूल नहीं हुआ करता था, ये करीबन ये एक पुराने तरह का स्कूल हुआ करता था जो कि कब एग्जिस्ट करता था, करीबन 100 साल पहले, ठीक है। He added loftily pronouncing the word carefully, तो फिर वो क्या बोल रहा है कि सावधानी से, सेंचुरीज अगो, यानी कि सेंचुरीज किसको कहते हैं, 100 साल को कहते हैं, ठीक है, शतक जिसको कहते हैं। तो करीबन शतक पहले की ये बात है जब ऐसा स्कूल हुआ करता था, उसके बारे में यहाँ बुक में दिया हुआ है, ठीक है। मार्गी वाज हर्ट, तो मार्गी को थोड़ा बुरा लग गया। Well I don't know what kind of school they had all that time ago, तो वो कह रही है कि मुझे तो नहीं पता कि उस टाइम कैसा स्कूल हुआ करता था, ठीक है। She read the book over his shoulder for a while, then Then said anyway they had a teacher. और फिर उसके बाद से वो किताब ले लेती है, पढ़ने लगती है और फिर क्या कहती है कि उन लोगों के पास एक टीचर भी हो, होते होंगे, ठीक है, पढ़ाने के लिए टीचर भी होते होंगे। तो ये लोग जो है ना यहाँ पे इमेजिन कर रहा है थोड़ा थोड़ा कि किस टाइप का होता होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं फिर क्या हुआ। Sure they had a teacher but it wasn't a regular teacher, it was a man, ठीक है। बोला हाँ बिल्कुल उन लोगों के पास तो टीचर होते होंगे, लेकिन ये जो है एक रेगुलर टीचर नहीं होते होंगे क्योंकि ये एक आदमी है। देखिए आदमी है तो वो क्या हो सकता है, रेगुलर टीचर कहने का मतलब है देखिए कि अब मान लीजिए वो बीमार हो गया तो वो पढ़ा नहीं पाएगा उस टाइम पे, या फिर उसके साथ कोई समस्या हो गई तो वो उस टाइम पे होता है ना कि टीचर लोग एबसेंट हो जाते हैं स्कूल पे, तो उसके साथ में प्रॉब्लम है क्योंकि वो इंसान है तो उसके साथ में अगर कोई समस्या होती है तो वो रेगुलर नहीं रह पाएगा। लेकिन यही चीज़ जो है मशीन के साथ में नहीं होता, क्योंकि मशीन को ना ही कभी बुखार होता है, ना ही उसके साथ में कोई समस्या होती है, तो ये सब चीज़ें मशीन के साथ में नहीं होती है, इसलिए उसको जो रेगुलर कहा गया है और यहाँ पे जो मैन है उसको रेगुलर टीचर नहीं कहा गया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अ मैन, तो उसको शॉक्ड हो रहा है कि एक आदमी, how could a man be a teacher, तो उसको लग रहा है कि एक आदमी कैसे पढ़ा सकता है, एक आदमी टीचर कैसे हो सकता है। Well he just told the boys and girls things and gave them homework and asked them question. बोल रहा है कि हाँ वो सिर्फ क्या करता होगा, लड़के और लड़कियों को चीजें देता होगा, होमवर्क देता होगा, क्वेश्चन करता होगा, इस तरह से उन लोग इमेजिन कर रहे हैं दोनों बैठ करके, ठीक है। A man isn't smart enough, तो वो कह रही है कि एक आदमी तो इतना ज्यादा स्मार्ट तो नहीं हो सकता है, है ना। श्योर ही इज, बोला बिल्कुल वह होते थे। My father knows as much as my teacher, तो फिर वहाँ पे जो टॉमी है वो बता रहा है कि मेरे जो पिताजी हैं वो उतना ज़्यादा जानते हैं जितना कि हमारे टीचर जानते हैं, ठीक है। He knows almost as much I betcha, तो बोल रहा है कि मुझे ऐसा लगता है कि वो जो है हमारे टीचर के बराबर जानते हैं या फिर उनसे बेहतर जानते हैं, ठीक है। यहाँ पे वो बता रहा है क्योंकि उसके पापा भी तो एक आदमी ही है, ठीक है। तो जब आज के डेट में वो जान रहे हैं तो उस समय भी टीचर जानते होंगे, ठीक है। यहाँ पे टॉमी इस बात को बता रहा है, ठीक है। Margie wasn't prepare to dispute that, तो मार्गी जो है इस बारे में उसे लड़ना नहीं चाहती थी, डिसएग्री नहीं होना चाहती थी, ठीक है। She said I wouldn't want to strange man in my house to teach me, तो ये मार्गी का कहना है कि मुझे तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा कि कोई अनजान आदमी मेरे घर में आके हमको पढ़ाए, ठीक है। टॉमी स्क्रीम्ड विथ लाफ्टर, तो टॉमी जो है जोर जोर से हंसने लगता है उसकी इस बात को सुनकर। You don't know much Margie, मतलब तुमको ज़्यादा पता नहीं है ना मार्गी। तो देखो उसका आगे क्या बता रहा है कि the teachers didn't live in the house, तो बता रहा है वो कि जो टीचर होते थे वो घर पे नहीं रहते थे, ठीक है। They had a special building and all the kids went there, बोल रहा है उन तभी के समय में क्या होता था कि एक स्पेशल बिल्डिंग होता था जहाँ पे कि सभी बच्चे पढ़ने के लिए जाते थे, वहाँ पर टीचर भी आते थे और बच्चे भी जाते थे, जो कि आज हमारा स्कूल है, है ना। तो उसी के बारे में वो लोग बात कर रहा है, ठीक है।
And all the kids learn the same thing, और सभी बच्चे, और तो फिर पूछ रही है मार्गी कि क्या सभी बच्चे एक ही चीज पढ़ते थे? Sure if they were the same age, बोल रहा हाँ अगर वे सेम एज के होते थे तो वो एक ही चीज पढ़ते थे। अभी जैसे होता है ना, देखिए क्लास एट में आप क्लास एट की क्लास में अगर आप एंटर करते हो तो वहाँ पे आपको जो एट क्लास का जो स्टडी मटेरियल है सब लोग एक साथ एक ही चीज़ को पढ़ते हैं, पढ़ते हैं ना, तो वहाँ पे क्लास एट का स्टूडेंट सारा सेम एज का होता है। तो वही चीज़ यहाँ पे कहा गया कि हाँ अगर वो सेम एज के हैं तो वो एक ही चीज़ पढ़ते हैं, यानी कि जो क्लास सिक्स का स्टूडेंट होगा वो सेम चीज़ पढ़ेगा, क्लास सेवन का स्टूडेंट होगा वो सेम चीज़ पढ़ेगा, है ना। तो ये एज पे डिपेंड करता था। एज कहने का मतलब है क्लास, ठीक है। But my mother says a teacher has to be adjusted to fit the mind of each boy and girl. It teaches the and that each kid has to be taught differently. लेकिन उसकी माँ जो है उसको बताती थी कि क्या होता है कि टीचर को जो है अपना माइंड सेट करना होता है किस चीज़ के लिए, क्योंकि देखिए क्लास में, अ, विभिन्न तरह के बच्चे होते हैं, ठीक है, तो सबके हिसाब से जो है सबको डिफरेंटली समझाना पड़ता है। होता है ना, एक क्लासरूम में बहुत तरह के स्टूडेंट होते हैं, कुछ बहुत होशियार होता है, कुछ थोड़ा कमज़ोर भी होते हैं, तो सबको टीचर को देख करके समझ करके चलना पड़ता है, ठीक है। और उसके लिए जो है उसको पढ़ाने का तरीका भी अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे उसकी माँ बताई है उसको। Just the same they didn't do it that way then, if you don't like it you don't have to read the book, ठीक है। तो वो य-, यहाँ पे जो उससे आर्ग्यूमेंट करती है वो स्कूल के बारे में, तो, अ, उस टॉमी को लगता है ऐसा कि अगर तुमको ये सब अच्छा नहीं लग रहा है तो तुम इस किताब को मत पढ़ो। I didn't say I didn't like it, Margie said quickly. तो फिर मार्गी कहती है कि मैंने ऐसा नहीं कहा कि मुझे ये अच्छा नहीं लग रहा। She wanted to read about those funny schools, वो और ज़्यादा पढ़ना चाहती थी उस फनी स्कूल्स के बारे में। ये फनी स्कूल्स बताया जा रहा है आज के डेट के स्कूल को, ठीक है। They weren't even half finished when Margie's mother called Margie school. तो फिर ये अभी जो है किताब आधी भी खत्म नहीं हुई थी जबकि मार्गी की माँ जो है मार्गी को बुलाने लगती है, ठीक है, कि मार्गी स्कूल यानी स्कूल का टाइम हो चुका है। Margie, Margie looked up, not yet mama. तो मार्गी जो है देखती है, फिर बता, बोलती है कि नहीं अभी नहीं हुआ है समय। Now said Mister Jones and it's probably time for Tom Tommy too. और बोल रहा है कि ये टॉमी का भी शायद समय हो चुका है स्कूल के लिए, ठीक है। Margie said to Tommy can I read the book some more with you after school. तो बोल रहे हैं क्या मैं इस किताब को और ज़्यादा पढ़ सकती हूँ तुम्हारे साथ आफ्टर स्कूल, यानी स्कूल ख़त्म करने के बाद, क्योंकि उन लोगों का स्कूल का टाइम हो गया था, ठीक है। तो वो बोल रही है कि स्कूल ख़त्म करने के बाद जो है क्या मैं तुम्हारे साथ फिर से ये बुक पढ़ सकती हूँ। Maybe he said nonchalantly, ठीक है। तो वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हुए भी नहीं, मतलब बोल रहा है कि शायद पढ़ सकती हो, ठीक है, ऐसा मतलब उसको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था क्योंकि वो क्या कर रही थी उसमें बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट कर रही थी उससे स्कूल को लेकर के, इसीलिए, ठीक है। He walked away whistling the dusty old book Tucked beneath his arm और वो लोग स्कूल के लिए जाते हैं और जो वो किताब होती है डस्टी ओल्ड बुक, डस्टी यानी कि जो पुरानी किताबें हैं तो उसमें धूल जमी हो सकती है थोड़ी बहुत, तो यहाँ पे इसलिए इसको डस्टी बताया गया है। और फिर वो क्या करते हैं, अपने बाजू में उसको दबा लेते हैं और चले जाते हैं। Margie went into the school room, और मार्गी जो है अपने स्कूल रूम में चली जाती है। It was right next to her bedroom, और उसका स्कूल रूम कहाँ है, उसके बेडरूम के जस्ट राइट साइड पे है, ठीक है, यानी उसके घर में ही स्कूल है, ठीक है। And the mechanical teacher was on and waiting for her, और उसका जो मैकेनिकल टीचर है वो ऑन हो चुका है और उसके लिए इंतजार कर रहा है। It was always on on at the same time every day except Saturday and Sunday, और ये जो है रोज अपने समय पर, ठीक है, जो निश्चित समय है उस पर ये हमेशा ऑन हो जाता है, सिर्फ सैटरडे और संडे को छोड़कर, ठीक है, यानी सैटरडे और संडे को उसको लोग का छुट्टी रहता था, ठीक है। Because her mother said little girls learn better if they learn at regular hours, उसकी माँ का ऐसा कहना था। यहाँ पे देख सकते हैं आप मार्गी जो है, मार्गी का स्कूल रूम दिखाया गया है जो कि उसके घर का ही एक रूम है, ठीक है। वहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्यूटर स्क्रीन है और उसके सामने ये बैठ के पढ़ाई कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे उसकी माँ का क्या कहना था कि बच्चे जो है तभी ज़्यादा सीखते हैं जब वो रेगुलर आवर्स में, यानी कि रोज अपने नियमित समय पर पढ़ने जाए, ठीक है, पढ़े, ठीक है। The screen was lit up and it said today's arithmetical lesson is on the addition of proper fraction, ठीक है, please insert yesterday's homework in the proper slot, ठीक है। तो उसका जो स्क्रीन है वो ऑन हो चुका है, उसका रोबोटिक टीचर ऑन हो चुका है और आज वो क्या पढ़ने वाली है, अरिथमेटिक लेसन यानी मैथमेटिक्स पढ़ने वाली है, जिसमें वो क्या पढ़ने वाली है, फ्रैक्शंस यानी कि भिन्नों का जोड़ सीखने वाली है या पढ़ने वाली है, ठीक है। तो वहाँ पे जो उसका रोबोटिक टीचर है वो कह रहा है कि प्लीज़ कल का आप जो है होमवर्क उस प्रॉपर स्लॉट पे डाल दे, यानी जहाँ पे होमवर्क डालने का जगह होता होगा वहाँ पे उसको होमवर्क डालने के लिए कह रहा है, ठीक है। Margie did so with a sigh, तो फिर मार्गी वैसा ही करती है। She was thinking about the old school they had when her grandfather's grandfather was a little boy, और फिर वो क्या करती है, उस समय भी जो है वो स्कूल के बारे में ही सोचती है, जबकि उसके दादाजी के दादाजी छोटे लड़के हुआ करते थे, उनका जो स्कूल हुआ होता होगा उसके बारे में वो सोचती है। All the kids from the whole neighbourhood came laughing and shouting in the school yard और sitting together in the school room और going home together at the end of the day. तो वो क्या क्या सोच रही है, देखिए यहाँ पे कि जो नेबरहुड यानी कि जो भी पड़ोस के जितने ही बच्चे होंगे सब बच्चे एक साथ ही हँसते खेलते मतलब स्कूल में आते होंगे, एक साथ बैठते होंगे, फिर जो है घर जाते समय एक साथ ही घर जाते होंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें वो सोच रही है। They learn the same things, वो लोग एक ही चीज़ पढ़ते होंगे। So they could help one another with the homework and talk about it. और जब वो लोग एक ही चीज़ एक साथ पढ़ते होंगे तो इसलिए वो लोग होमवर्क में भी एक दूसरे का हेल्प करते होंगे, उसके बारे में बातें किया करते होंगे। And the teachers were people, और जो टीचर था वो तो आदमी था, ये सारी चीज़ें वो सोच रही है, ठीक है।
The mechanical teacher was flashing on the screen और मैकेनिकल टीचर क्या करता है, स्क्रीन फ्लैश होने लगता है उसके बाद। और when we added fraction one by two and one by four, और वहाँ पे फिर उसका स्क्रीन में ऐसा पढ़ाने लगता है कि वन बाई टू और वन बाई फोर को जब हम लोग ऐड करेंगे तो यहाँ पे देखिए भिन्न पढ़ा रहा है, ठीक है, मैथ्स का चैप्टर है जो कि। Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old age, और वो सोच रही है कि उन लोगों को कितना मज़ा आता होगा, कितना मतलब प्यारा वो समय रह, रहा होगा जो पुराने दिनों में, है ना। She was thinking about the fun they had, तो इस तरह से वो यहाँ पे सोच रही है कि उन लोगों के पास कितना मज़ा था, वो लोग कितना मज़ा करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे किन के बारे में बात की जा रही है, आज के डेट के पीपल्स के बारे में बात की जा रही है कि आज के डेट के जो लोग हैं उनको कितना मज़ा आता है उनके स्कूल स्कूल में, है ना। और ये जो सोचा जा रहा है ये कब सोचा जा रहा है, आज से करीबन 100 से 150 साल बाद सोचा जा रहा है, ठीक है, इसी चीज़ को। तो यहाँ पे यही आपका मेनली स्टोरी था। आई होप कि आपको ये स्टोरी अच्छे से समझ आ गई होगी और मज़ा भी आया होगा। तो यहीं पे हम लोग जो है इसको एंड करते हैं और इसके क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो अगले वीडियो में आप लोगों को मिल जाएगी। सो, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब से रेगुलर जो है class 9 की वीडियोस आपको मिला करेंगी और विथ क्वेश्चन आंसर्स, एंड आपको अदर सब्जेक्ट्स के भी वीडियो मिलेंगे। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि वीडियोस जब अपलोड हो तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for watching.